स्थेतोस्कॉप एक कॉमन मेडिकल इंस्ट्रूमेंट है मेडिकल प्रोफेशन में जिसको तावीज की तरह मेडिकल स्टूडेंट्स, डॉक्टर्स और नर्सिस बहुत शान से गले पे रखते हैं और इस इंस्ट्रूमेंट ने तो केडूसियस जो की सिंबल है मेडिसिन का उसकी भी जगा ले ली है क्योंकि स्थेतोस्कॉप के कमपैरिसन में कोई ऐसा सिंबल नहीं है जो डॉक्टर्स को इतना स्ट्रॉंगली रिप्रिजेंट कर सके और इसकी इंपोर्टेंस मेडिकल फील्ड में इंमेजरेबल है और इस वीडियो में हम इसी इंस्ट्रूमेंट के इंवेंशन के बारे में बात करेंगे की कैसे ये इंस्ट्रूमेंट एग्जिस्टेंस में आया मतलब ऐसी क्या वज़ा थी जो इस इंस्ट्रूमेंट को invent करना पड़ा और इस इंस्ट्रूमेंट को बनाने में किन-किन लोगों का main role रहा और समय के साथ चात इस इंस्ट्रूमेंट में बदलाव लाए गए आईए देखते हैं इस वीडियो में डॉक्टर मल्टिपल सेंसिस का इस्तमाल करते हैं जिस से वे ये जान सके की हुमन बॉडी के अंदर क्या चल रहा है इसके लिए वे पल्सिस चेक करते हैं प्रीट सुनते हैं और कुछ टेस्ट भी करते हैं लेकिन हमेशा से हमारे पास डाइगनोसिस के लिए ऐसी टक्नलोजी डेवलप नहीं थी आज से 24 साल पहले हिपोक्रेट के टाइम में वे इस तरह से उठाके बॉडी फ्लुइट्स के बारे में पता करते थे और 17 सेंच्री तक ऐसे ही चलता रहा डॉक्टर पेशन्ट से पूछते थे उनको क्या तकलीफ है और वे पेशन्ट की बॉडी को बाहर से देख के ही डाइगनोसिस कर रहे थे पर उश टाइम उनके पास कोई ऐसी टेकनलोजी नहीं थी कि जिससे पता लगाया जा सके की बॉडी के अंदर क्या चल रहा है डॉक्टर्स ये नहीं बता पा रहे थे कि विमारी पेशन्ट के बॉडी के अंदर उत्पन कैसे हो रही है पर उनके पास बॉडी को काट के इग्जामिनेशन करने के इलावा और कोई आप्शन नहीं था लेकिन 18 सेंच्टी में हमारे सामने लियोपोल्ड ओन ब्रगर आएं इन्होंने मेडिसिन के वर्ल्ड में परकॉशन जैसा इनवैलियूबल टूल दिया परकॉशन में डॉक्टर्स इस तरह हाथों और फिंगर से टैप करके पेशन्ट के बॉडी के अंदर की फ्लूड और गैस के बारे में पता लगाते हैं ओन ब्रगर के पिता एक छोटा सा बार चलाते थे उनके पिता इन बैरल्स को टैप करके देखते थे कि वे खाली है या भरा हुआ है ओन ब्रगर ने इस टेक्नीक को एक डाइगनोस्टिक टूल की तरह देखा जिससे वे human chest के अंदर के fluid को पता लगा सके और उनोंने बताया कि कैसे इस टेक्नीक से lungs की cavities, position और size का पता लगाया जा सकता है और ये पहली बार था कि doctors accurately patients के symptoms को बता पा रहे थे क्योंकि उन दिनों lungs की एक fluid killed विमारी बहुत common थी तो उनके पास बहुत opportunities थी जिससे वे percussion को test कर सके ओन ब्रगर बहुत लोगों पे percussion करके उनकी बिमारीयों का पता लगाते और उन patients के मरने के बाद वे अपनी findings को confirm करते और उनकी जो सारी observations हैं वे उसको अपनी book inventum novum में लिखके 1761 में publish करते हैं पर उनकी book को शुरुआती विनों में जादा attention नहीं मिलता है और फिर बहुत साल बाद कोवी साटनाम के physician को इस technique के importance के बारे में पता चला उन्होंने इस technique को फ्रांस में अपने students को भी बताया और वे खुद भी इसको practice कर रहे थे और कुछ time बाद ये technique काफी popular हो गई और 1808 में O.V.S.A.T. ने ओन ब्रगर की book inventum novum को Latin से French में translate किया और उन्होंने इसमें अपना भी 20 साल का experience इस book में लिखा और medical field में doctors बिमारियों को diagnose करने के लिए एक और method यूज करते हैं जिसे हम auscultation कहते हैं जिसमें doctors chest की sound और heartbeat को सुनते हैं और auscultation के practice के हमें सबसे पुराने reference इजिप्ट के medical text Ebers Peppy देखने को मिल जाएंगे जो कि एप्रॉक्स 4000 साल पुराना है और इसके reference हमें हिंदू वेदाज और hypocritic की writing में भी देखने को मिल जाएंगे पर 19th century तक हम सरिफ direct auscultation को ही इस्तमाल कर पा रहें जिसमें doctors इस तरह patients के chest को सुनते थे पर ये तब बहुत मुश्किल हो जाता जब patient female होती और उसका weight बहुत जादा होता तो doctors के लिए sound को सुन पाना काफी uncomfortable था और इससे doctors को hygiene के problem को भी face करना पड़ रहा था लेकिन 1816 में एक बड़ा change आया Dr. Lennick के सामने एक young woman heart disease symptoms के साथ आती है पर Lennick को उस lady के जादा weight और जादा breech size होने की वज़े से diagnosis करने में काफी problems आ रही थी इसलिए वे इस problem से बाहर निकलने के लिए paper को roll करते हैं और lady के chest को सुनने लगते हैं और वे बहुत शौक होते हैं कि वे इस roll paper से जादा clear सुन पा रहे थे जैसा उन्होंने कभी direct auscultation से भी नहीं सुना था Lennick इसके बाद तीन साल तक इस sthetoscope के काम करते हैं जिसमें वे इसके design को perfect बनाने के लिए different types की लकडियों का इस्तमाल करते हैं और ये Lennick का पहला sthetoscope था और इसके तीन detachable parts थे अगर उन्हें lungs का sound सुनना होता वे इस part को remove कर देतें और हर्ड sound को सुनने के लिए इस part को attach कर देतें और 1819 में वे उनकी observations और findings को publish करते हैं और Lennick को इन सब की प्रेरना अपने teacher कोरवी साट से मिली जिनोंने ओन ब्रगर की book को French में translate किया था जिनके बारे में हमने वीडियो की starting में बात की थी उन दिनों Lennick का स्थेटोसकॉप बहुत से डॉक्टर्स इस्तमाल करने लगे जो की परसनली Lennick ने बनाया था और Lennick ने अपने स्थेटोसकॉप के साहरे ही लंग्स की normal और abnormal sounds को भी बताया लennick ने इन abnormal sounds को पहचान के उने वाली बिमारियों के बारे में भी बताया जिसमें ये बिमारिया शामिल है pneumonia, emphysema, pneumothorax, thesis और tuberculosis और Lennick के टाइम पे tuberculosis काफी common disease था जिस से बहुत सारी मौते हो रही थी और Lennick के mother, brother, uncle और उनके teacher की भी tuberculosis से मौत हुई थी तो ये natural था कि उनका focus tuberculosis और chest diseases पे ही होगा उन्होंने बहुत सी अटोप्सिस करके ये तो पता लगा लिया था कि ये बिमारी लंग्स में fluid filled या pus fill होने के कारण होती है पर वे इसके treatment के बारे में जादा नहीं बता पाए और उन्होंने ही इस diagnosis के बारे में बताया जिससे किसी भी patient के heart sound को सुनके differentiate कि अजा सके की वे person healthy है या unhealthy Lennick के स्थेटोसकॉप आने के बाद sound की quality को improve करने के लिए इसमें बहुत से change किये गए 1829 में Nicholas Cummins पहला flexible स्थेटोसकॉप इंवेंड करते हैं और फिर इसके बाद 1840 में डॉक्टर CJ ये स्थेटोसकॉप इंवेंड करते हैं और 1851 में डॉक्टर Nathan Marsh बाइनॉरल स्थेटोसकॉप बनाते हैं जिसकी मदद से डॉक्टर्स दोनों कान से sound सुन सकते थे और 1852 में कामन इस स्थेटोसकॉप में कुछ modification करते हैं जिसके बाद ये कुछ ऐसा दिखता है और 1885 में Charles Denison स्थेटोसकॉप का एक बहुत ही नया model लेके आते हैं जिसमें इस तरह से multiple bells लगी थी अगर उन्हें adults के लिए use करना होता तो वे इस bells को attach कर देते और अगर उन्हें infants को सुनना होता तो वे इस bells को remove कर देते और फिर 1931 में Mayor और Phelps ये स्थेटोसकॉप invent करते हैं जिसकी लंबी सी ट्यूप थी और फिर 1960 में David Littman स्थेटोसकॉप बनाते हैं जो की पिछले डिजाइन से काफी lightweight था और इसका जो डिजाइन है इस से थोड़ा मिलता जुलता डिजाइन का ही स्थेटोसकॉप हम अभी भी यूज़ कर रहे हैं और 1999 में Richard एक noise reducing स्थेटोसकॉप बनाते हैं और उसके बाद 2015 में 3D printed स्थेटोसकॉप आता है इसकी cost non 3D printed स्थेटोसकॉप से भी कम थी और 2018 में पहला artificial enabled स्थेटोसकॉप आता है जो की पूरी तरह से wireless होता है और इसके थूरू sounds को record भी कर सकते थे लेकिन इन सब की शुड़ात एक rolled paper से हुई थी कहीं महान inventors की तरह लैनक को भी अपने जीवनकाल के दोरान इतनी appreciation नहीं मिली जितनी वो deserve करते थे और उस टाइम के popular physician ने उनके invention से बिलकुल भी impressed नहीं थे और उन्होंने तो लैनक के स्थेटोसकॉप को एक flower pot की तरह देखा लेकिन लैनक के स्थेटोसकॉप से ही डॉक्टर इस capable हो पाए है कि वैस subjective finding से objective finding पे shift हो गए उनके इस invention ने modern medicine को बुरी तरह से change कर दिया तो इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं next वीडियो में किसी और topic के साथ और अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को like करें और इस channel को subscribe कर दें